नितीज बाबू जितना भी लाग दावे कर ले पर सच तो यही है कि उनकी शराब बंदी कानून की धजिया खूब उलाई जा रही है पचीज सो रुपे भत्ता पाने वाले मुख्या जी पाँच हजार रोजाना कर रहे हैं स्रिक शराब पर खर्च जनता भी ऐसी है कि शराबी को बना लेती है पंचैत का मुख्या मुख्या जी भी ऐसे है कि उन्हें अगामी चुनाव का भी चिंता नहीं है शराब पीना और फिला फिला कर वोट लेने के जुगार में मुख्या जी की जान पर बनाई जब सराब पाटी देखकर मुख्या जी अपने घर को चले हुआ कुछ ऐसा कि साहेपुर कमाल परखंड अंदर कर सनापुडवी के मुख्या जो छेतर के शराब प्रेमी के नाम से भी जाने जाते हैं अक्सर शराब पी कर पंचायत को हिलाती चलते हैं वही रातरी 11 बजे के आसपार शराब पी कर पाइक से अपने घर को चले लेकिन यह क्या घर पहुचने के बजाए एक पानी से भरे गड़े में जागुसे गटना पंचायत भवन सनापुडवी के समीव एक बड़े गड़े के पास कटी अस्थानी लोगों के सायोग से उनने बाल-बाल बचा लिया गया खरे होने के स्तिती में भी मुक्या बबलू जान नहीं देखे गए तो लोगों ने उस सरे वे पानी से निकाल कर सरक पर बठा दिया और उनकी गारी को निकालने लगे आप तस्वीरों में देख सकते हैं सरापूरव के मुख्याजी शराब के नसे में बेसुत सरग पर बैठे हैं और उनकी जनता उनके पाई को उस बदबुदार पानी से निकाल रहे हैं सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार मुख्या जी शराब पीने के वज़ा से पूरू में जेल भी जा चुके हैं जमानत पर पहार आएं हैं लेकिन प्यार तो आखिर प्यार है किसी को धन से प्यार होता है तो किसी को पुट्र से तो किसी को अपने समाब से लेकिन इनसाब को तो सराब और कवाब से ही प्यार है जानकारे के मुताबिक मुख्या बबलु जाग ना तो बिहार सरकार के किसी कानून को मानते हैं ना ही भार सरकार के किसी कानून को क्योंकि जनाब राजत के समर्थक बताया जाते हैं अब समाल उठता है कि आखेर क्यूं लोग ऐसे व्यक्ति को मुख्या चुनते हैं जो सराब पीना और पिलाना ही विकास समस्ता है आखेर सनापुरब की जनता चाहती क्या है सराबी समाज या शराब प्रेमी समाज आखेर सकत्ता है की अपक कर घराद को फहाद मन थी हो जा सेनने थे शारी जा मुतम एंगीज़े यเหित शोता है। झाल